खबरों के निश्पक्ष विस्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट चीन के कोरोना वाइरस को डबलू एचो ने इंटरनेशनल हेल्थ एमर्जेंसी घोशित कर दिया है डबलू एचो की इंटरनेशनल हेल्थ रेगुलेशन की इमर्जेंसी मीटिंग में यह ने लिया गया है बता दे की कोरोना वाइरस की चपेत में आने से अब तक 213 लोगों की मौत हो चुकी है और 2000 नए मामले सामने आए हैं डबलू एचो की महने देशक टेडरोस अदनों गेबरेसस ने ट्वीट करते हुए कहा है मैं कोरोना वाइरस को अंतराशी चिंता मांते हुए इंटरनेशनल हेल्थ एमर्जेंसी घोशित करता हूँ उन्होंने कहा है मैं इसे चीन में बीमारी के वज़े से नहीं की अन्य देशों में जो हो रहा है उसकी वज़े से इसकी खुशना करता हूँ डबलू एचो ने कहा है कि दुनिया भर में 8200 से अधिक मरीज है जिसे देखते हुए कोरोना वाइरस को मेटकल हेल्थ एमर्जेंसी घोशित किया जाना चाहिए बदादे कि चीन के वहान में कोरोना वाइरस के सबसे अधिक मरीज हैं हलाकि कोरोना वाइरस के सिर्फ एक प्रतिशक्त मामले चीन से बाहर पाए गए है उनमें भी जाधतर लोग या तो चीन के यात्रा करने वाले लोगों के संपर्ख में आए थे लेकिन चीन से बाहर के तीन देशों में कुछ ऐसे मामले भी सामने आए है जिनमे वाइरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुचा है कोरोना वाइरस की वज़े से गूगल, फेस्बुक और एपल जैसी कमपनियों ने अपना काम आएस्था एरोप से बंद कर दिया है गूगल ने चीन के अपने दफतर को कुछ दिन के लिए बंद करने का फैसला क्या है वहीं Facebook और Apple के ने अपने कामकाच को सीमिट कर दिया है